पहले NEP वालों का बता दूं, जो आपका क्वेश्चन नंबर वन आएगा, जो क्वेश्चन नंबर वन आएगा ना, वो <laughs> आपका बनेगा यूनिट वन से, यूनिट नंबर वन से बनेगा, ठीक है। अब यूनिट नंबर वन में टोटल सात चैप्टर हैं, यूनिट नंबर वन में टोटल सात चैप्टर हैं। जैसे कौन कौन सा चैप्टर है सर? जैसे शेयर कैपिटल है, जैसे आपका आपका बाय बैक है, मैं शॉर्ट फॉर्म लिखूंगा, बोलता जाऊंगा, आपने नोट करना है। जैसे आपका redemption of preference share capital है, प्रेफरेंस शेयर है, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर, जैसे आपका बोनस है, जैसे आपका ईसॉप है, जैसे आपका अंडरराइटर है, और जैसे आपका डिबेंचर है। डिबेंचर में बोथ है, इशू भी है और रिडम्पशन भी है, ठीक है। इन सभी में से एक क्वेश्चन बनेगा। लेकिन सर आपके क्वेश्चन तो ऑप्शन में भी मिलते हैं Paper में, तो आपका क्या होगा, इन सभी को मिला के एक क्वेश्चन बन जाएगा और इसके और में इन सभी को मिला के एक क्वेश्चन होगा। अब आपको ऑप्शन समझ में आ जाएगा कैसे रहेगा Paper. इन चारों चैप्टर को मिला के एक क्वेश्चन बनाएंगे वो, चाहे रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर का डाल दें, चाहे आपका शेयर कैपिटल का डाल दें, अगर इनके शेयर कैपिटल डाल दिया तो रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर नहीं आएगा, या फिर buy back, redemption of preference share और बोनस तीनों को मिला के, ये तीनों हमेशा इकट्ठा ही मिलके बनता है। उसके ऑप्शन में जब आप क्वेश्चन ढूंढोगे तो वहां पे आपको ईसॉप, अंडरराइटर का एक क्वेश्चन पांच नंबर का मिल जाएगा और डिबेंचर के क्वेश्चंस आपको एक या दो मिल सकते हैं। तो इस तरीके से डिबेंचर में इशू भी है और रिडम्पशन भी है, दोनों को मिला के। तो ये हमारे यूनिट नंबर वन में क्वेश्चन इस तरीके से चॉइस के बनते हैं आपके। अगर हम बात करें सर क्वेश्चन नंबर टू की, तो क्वेश्चन नंबर टू आपका क्या आएगा सर? आपका आएगा फाइनल अकाउंट। मैं NEP की बता रहा हूं अभी सिर्फ फाइनल अकाउंट, और इसके और में आपका आ जाएगा सर कैश फ्लो स्टेटमेंट या फिर रेशो, दोनों में से एक आएगा, दोनों में से एक आएगा, कैश फ्लो स्टेटमेंट और रेशो इन केस। और साथ के साथ इसमें प्लस हो सकता है आपका A S twenty, A S twenty E P S, important है काफी, EPS। ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन इसके साथ अटैच किया जा सकता है। जैसे मान लो कैश फ्लो का क्वेश्चन आया, कैश फ्लो का आ गया दस नंबर का और ये नौ नंबर का आ गया, इस तरीके से आएगा आपका, ठीक है। और फाइनल अकाउंट पूरा एक ही क्वेश्चन देंगे क्योंकि इसमें गुंजाइश नहीं बनता, ये पूरा एक उन्नीस नंबर का क्वेश्चन आ जाएगा, अठारह का Paper आता है, सॉरी अठारह का ये बन जाएगा, ठीक है। मैं उन्नीस बोल देता हूं कई बार, ये अठारह का Paper आता है, तो ये आठ नंबर का ऐसे डिजाइन हो गया Paper. सर अगर कैश फ्लो ना रेशो आए तो रेशो के साथ ये ऐसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को वो लगा देंगे। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन आपका सेकंड बन गया आपके एग्जाम का, जो एग्जामिनर ज्यादा से ज्यादा हेर फेर करेंगे तो कुछ काइंड ऑफ इस तरीके से आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं। अगर Paper का पैटर्न उन्होंने नहीं बदला और जैसा अभी तक चलता आया है वही चला तो ये रहेगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो बनता है आपका वो यूनिट नंबर बेसिकली थ्री से। हाँ अब मैं ये बात करूँ सर इस यूनिट से ऐसे टाइप के क्वेश्चंस बनेंगे, बाकी ये नहीं है कि ये दो कभी एक पे भी शिफ्ट हो सकता है, एक दो पे भी शिफ्ट हो सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। यूनिट नंबर थ्री में जो बनता है हमारा, इसमें बनेगा एमलगमेशन, एमलगमेशन ए पार्ट, और इसी का बी पार्ट आ जाएगा रिकंस्ट्रक्शन। सभी बच्चों ने अगर देख लिया है तो अमेलगमेशन का एक और नाम बताया था, क्या बताया था? एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। और अमेलगमेशन को क्या बोलते हैं हम? एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। और जो सिंपल वाला रिकंस्ट्रक्शन कराया वो होता है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। तो आपको याद रखना है, अमेलगमेशन के पूरे चैप्टर में एक्सप्लेन किया हुआ है। और इसके और में क्या आएगा सर? ए पार्ट एमलगमेशन और बी पार्ट रिकंस्ट्रक्शन। तो अब कोई बच्चा बोलता है सर कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, तो अब आप जो मैंने ऑप्शन बताया है यही रहेगा इसमें ऑप्शन, तो आप समझ सकते हो कि कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है। आधा आधा देंगे वो। हो सकता है कि एमलगमेशन का सिर्फ परचेज कंसिडरेशन निकलवा ले और रिकंस्ट्रक्शन का जर्नल एंट्री दे दे। हो सकता है एमलगमेशन का एक थ्योरी दे दे कि मर्जर या एक्विजिशन में क्या डिफरेंस है, या एमलगमेशन के आप बताइए किस तरीके से एमलगमेशन होता है, इसमें कितने मेथड्स होते हैं, उसको पाँच नंबर का एक्सप्लेन करिए। और रिकंस्ट्रक्शन नहीं, चैप्टर की थ्योरी कोई भी कंफर्म नहीं है, थ्योरी कहीं से भी आ सकता है आपका, ठीक है ना। तो ये बन गए आपके कितने क्वेश्चन सर? तीन क्वेश्चन। देखो तीन क्वेश्चन बन गए हैं, इसी हिसाब से आपको प्रिपरेशन करके चलना है। अभी एग्जाम आने वाला है। Question number four, sir question number four बनेगा आपका, आपका वैल्यूएशन ऑफ शेयर या फिर वैल्यूएशन ऑफ गुडविल या फिर value added, economic value added, है ना, economic value added financial statement. ये पूरे चैप्टर्स बनते हैं। एक ये क्वेश्चन आपका बन के आएगा, डेफिनेटली एक क्वेश्चन इसका बन के आएगा। ये बन गया क्वेश्चन नंबर चार, कहीं भी इंटरचेंज हो सकता है। इसमें प्रैक्टिकल के साथ साथ मान के चलो इस क्वेश्चन में थ्योरी की संभावनाएँ बहुत ज्यादा रहती है। इस वाले यूनिट के अंदर थ्योरी की संभावनाएँ बहुत कम है। इस वाले यूनिट के अंदर जो थ्योरी के चांसेस कम बनते हैं, गिने चुने कुछ थ्योरी है, बाय बैक के कंडीशन वगैरह दे दिया तो दे दिया। इस वाले यूनिट के अंदर थ्योरी के चांसेस ज्यादा बनते हैं, तो जहाँ पे थ्योरी के चांसेस ज्यादा बनते हैं तो वो मैं लिख देता हूँ। और सर थ्योरी भी इसी यूनिट से आएगा, जैसे एमलगमेशन की आपका ई एस फोर्टीन है, इसका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, उसके हिसाब से बताइए। क्वेश्चन नंबर पांच, ये पूरा का पूरा आपका थ्योरी का यूनिट बनता है। That is हमारा क्या यूनिट का नाम क्या है, बार बार थोड़ा सा माइंड से इसकी वजह देखना लास्ट में, नहीं नहीं, लास्ट यूनिट जो है फाइनेंशियल स्टेटमेंट रिपोर्टिंग है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, बहुत सारी चीजें हैं इसमें। नहीं, पूरे यूनिट का नाम क्या है एक बार दिखाओ, नहीं दे रखा। तो ये मैं ऐसे लिख देता हूं, लास्ट का यूनिट है कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, ये पूरा थ्योरी है। अब इसके अंदर क्या-क्या आ जाता है, इसके अंदर एनुअल रिपोर्ट्स आ जाते हैं, इसके अंदर आपका कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाता है, इसके अंदर ट्रिपल बॉटम लाइन आ जाता है, इसके अंदर एक्स बी आर एल आ जाता है। ये सारी की सारी थ्योरी मैंने थ्योरी वाले इस वाले सेक्शन में डिस्कस किया हुआ है, ये थ्योरी। तो ये फुल्ली फंक्शनल आपका थ्योरी का रहता है। हाँ, अब रही बात पेपर में सर फेर बदल क्या हो सकता है, तो जो लास्ट यूनिट थ्योरी का है ना, हो सकता है कि इसके साथ एक ये वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स का अटैच कर दे, और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल पड़ेगा ए एस सेवनटीन सेगमेंट रिपोर्टिंग का। थ्योरी का सेक्शन है। टेन ईयर में इसके थ्योरी, जितने टेन ईयर में इसके थ्योरी है ना यूनिट, अगर मैं बताऊं आपको तो मेरे पास ये एनईपी का है किसका, हाँ लास्ट में आप इसके थ्योरी में जाएंगे कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, इसमें जितने थ्योरी दिए हैं ना तो सारे के सारे थ्योरी वो है, इस थ्योरी से आपके बाहर नहीं आ सकता, चैप्टर नंबर नाइन में है। ये एनईपी वाले बच्चों का था, इस थ्योरी से ज्यादा नहीं आ सकता। अगर मैं लास्ट ईयर का पेपर डिस्कस करूं दो हज़ार तेईस का जो जुलाई में हुआ था, मैं एक बार बोल भी देता हूं, और ऑनर्स और प्रोग्राम मेरे पास जो है बुक है प्रोग्राम का है, लगभग लगभग पैटर्न सेम रहता है, क्वेश्चन थोड़ा सा हेर फेर कर देते हैं वो। पहला क्वेश्चन आया आपका थ्योरी का, that is source of issue, fully paid up bonus, कुछ एमसीक्यू टाइप का आया इसके अंदर। इसके बाद आप सभी के पास फिर इसके अंदर शेयर कैपिटल आ गया, और में आ गया मिनिमम फ्रेश इशू निकालिए, और साथ के साथ कुछ हमारे number of shares, minimum preference share में बताया था ना मिनिमम नंबर निकालने का, वो वाला टाइप का क्वेश्चंस आ गया, और डिबेंचर का क्वेश्चन कर दिया। सेकंड क्वेश्चन पूरा का पूरा रहा यहाँ पे सर, ये ऑलमोस्ट शेयर होल्डर का था, पास जनरल एंट्री रिकंस्ट्रक्शन का दे दिया। तो आप बोलेंगे सर आपने तो बोला कि क्वेश्चन ये थर्ड होगा, लेकिन जरूरी नहीं है, ये क्वेश्चन आगे पीछे इंटरचेंज हो सकता है। आप मान के चले मैं नाइन्टी परसेंट बता सकता हूं आपको, नाइन्टी परसेंट के exam pattern यही बनेगा आपका, इससे ऊपर नहीं होगा, चाहे बच्चा bcom प्रोग्राम का हो, चाहे स्टूडेंट आपका bcom ऑनर्स का हो। ये जो मैंने बताया फॉर्मेट ये किसके लिए है, ये है हमारा एनईपी।
हाँ, अब आपके थ्योरी के सेक्शन कहीं भी अटैच हो सकते हैं। आप यहाँ ये बोल सकते हैं कि शायद शेयर कैपिटल में से सिक्योरिटी प्रीमियम का आ जाए थ्योरी, शेयर कैपिटल में से आपका आ सकता है रिजर्व कैपिटल, कैपिटल रिजर्व में डिफरेंस, बाय बैक के कंडीशंस आ सकते हैं, बोनस शेयर कैसे किए जा सकते हैं, तो इनके थ्योरी आ सकते हैं प्रैक्टिकल के बजाय। तो जितने भी थ्योरी टेन ईयर में है इनफ टू इनफ है, उससे ऊपर कुछ भी नहीं आएगा आपके Paper में। अब हम ये बात कर रहे हैं सर, ये nep nep वालों का मैंने सब कुछ बता दिया। अब nep वालों को जिनका एग्जाम अभी है, sol वाले बच्चों का एक बार nep का हम जब रेगुलर का थोड़ा सा बहुत Paper का हिंट लेंगे तो sol वालों को और थोड़ा जो भी होगा वो कहेंगे। अभी sol वाले बच्चे इसके अंदर ज्यादा ना सोचें, nep वाले सिर्फ रेगुलर वालों का जिनका Paper है वो देखें।